Hello दोस्तों, स्वागत करता हूं चैनल में जिसका नाम है daily use home product review. दोस्तों जो आज की वीडियो है, आज हम टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स के बारे में बात करेंगे। आपने देखा होगा मैंने बहुत वीडियो में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का जिक्र किया कि अगर आपका टेस्टोस्टेरोन हार्मोन कम होगा तो आपको ये प्रॉब्लम हो सकती है, या अगर आपके मन में भी कोई ना कोई ऐसा क्वेश्चन है कि टेस्टोस्टेरोन हार्मोन क्या होता है, क्या इसके फ़ायदे, किस तरह हम इसको बढ़ाएंगे और होता क्या है, क्या इससे नुकसान होते हैं, तो उसी के बारे में हम पूरी डिस्क्रिप्शन के साथ हम चर्चा करेंगे। आपको मैं बताता हूँ, जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन होता है इसको एक मेल हार्मोन कहते हैं, यानी कि मेल हार्मोन जो कि मेल में पाया जाता है। ये हार्मोन मेल और फीमेल यानी कि महिलाओं और पुरुष दोनों में पाया जाता है, लेकिन महिलाओं में इस, इस हार्मोन की जो है मात्रा बहुत कम होती है, लेकिन टेस्टोस्टेरोन जो हार्मोन होता है पुरुषों में बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है, तो इसलिए इसको मेल हार्मोन भी कहा जाता है या इसे सेक्स हार्मोन भी कहा जाता है, क्योंकि ये हार्मोन सेक्स के लिए बहुत कारगर साबित होता है। सेक्स की बहुत सारी प्रॉब्लम इस हार्मोन से सोल्व होती है। अगर आपका टेस्टोस्टेरोन हार्मोन अच्छा है तो आप सेक्स लेवल में एक अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। तो दोस्तों जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन होता है इसको सेक्स हार्मोन कहते हैं, पुरुष हार्मोन भी कहते हैं, क्योंकि ये जो हार्मोन होता है अगर आपके अंदर या किसी पुरुष के अंदर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन होता है तो इरेक्टाइल डिस्फंक्शन की प्रॉब्लम उसकी सोल्व हो जाती है। नपुंसकता अगर स्वपन दोष से होता उससे होता है तो वो भी उसकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है। बहुत पुरुषों क्या होता है, कामोच्छा यानी कि उसकी सेक्स करने की इच्छा कम हो, कम होती है, तो उसमें भी ये हार्मोन मदद करता है, यानी कि उसकी सेक्स करने की इच्छा भी बढ़ाता है। दोस्तों जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन डेवलप कहाँ होता है, ये शरीर में हमारे अंडकोश में डेवलप होता है, जिसे हम टेस्टिकल्स बोलते हैं, और महिलाओं के योनि में डेवलप होता है। मैंने बताया था कि जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन होता है ये महिलाओं में बहुत कम होता है, तो इसकी मात्रा महिलाओं में बहुत कम होती है, तो ये महिलाओं में बहुत कम पाया जाता है। जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन होता है इसी के कारण हमारे जो मुंह पे बाल आते हैं, हमारे जो हर जगह अलग अलग जगह बाल आते हैं, तो ये टेस्टोस्टेरोन हार्मोन के कारण होते हैं, जो कि महिला और पुलिस पुरुषों में दोनों में एक भिन्नता यानी कि डिफरेंस पैदा करता है। क्योंकि अगर आपने देखा होगा महिलाओं के क्या है, बाल नहीं होते, दाढ़ी नहीं होती, लेकिन जो पुरुष में होता है दाढ़ी होती है उनकी, अलग अलग जगह के बाल आते हैं, तो ये उन दोनों में एक डिफरेंस पैदा करता है, यही टेस्टोस्टेरोन हार्मोन होता है। दोस्तों टेस्टोस्टेरोन की हार्मोन की कमी से बहुत आपको बहुत सारे नुकसान हो सकते हैं। सबसे पहले मैं बताता हूँ, जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन होता है वो पुरुषों में अंडकोश यानी कि टेस्टिकल्स में डेवलप होता है, ये वहीं से वहीं से वहीं से पैदा होता है। ये हार्मोन वैसे तो नैचुरली पैदा होता है, अगर आप कुछ भी अच्छा भोजन खाते हैं, विटामिन प्रोटीन वाला भोजन भोजन खाते हैं तो ये आपके शरीर में डेवलप होता है। लेकिन जैसे आजकल हमारी जो काम काज है बहुत है, हम बारह घंटे की जॉब करते हैं यार, हम शरीर हम बाहर रहते हैं, बाहर खाना खाते हैं, तो उस टाइम हमारे शरीर में टेस्टिकल्स हार्मोन्स की कमी हो जाती है। तो उसके जो उसकी पूरी करने उसकी जो पूर्ति करने के लिए हम बहुत सारे नेचुरल प्रोडक्ट लेते हैं, या फिर विटामिन लेते हैं, या फिर हम प्रोटीन लेते हैं, या वे प्रोटीन लेते हैं, बहुत सारी चीज़ें हम लेते हैं जो कि हमारे टेस्टिकल हार्मोन हार्मोन्स हमारे बढ़ाता है। जो दोस्तों टेस्टिकल्स हार्मोन्स की कमी से ही अगर जैसे कोई बॉडी बिल्डिंग यानी मसल्स गेन करता है या एक्सरसाइज करता है, लेकिन उसे लगता है मैं एक्सरसाइज कर रहा हूँ, अच्छी तरह एक्सरसाइज कर रहा हूँ, लेकिन जब भी मेरी मसल्स गेन नहीं हो रही, यानी कि मैं फिट नहीं हो रहा हूँ, मैं बाइसेप्स की एक्सरसाइज कर रहा हूँ या ट्राइसेप्स एक्सरसाइज कर रहा हूँ, लेकिन मेरी मसल्स नहीं बन रही है, तो वो भी टेस्टिकल्स हार्मोन की कमी के कारण होता है। यानी कि आपकी जो टेस्टिकल्स हार्मोन है जो आपके शरीर में बहुत कम है। आपने देखा होगा बहुत लड़के इस तरह के होते हैं जो कि एक्सरसाइज भी नहीं करते, इतना खाना भी नहीं खाते, लेकिन उनकी बॉडी बिल्कुल फिट रहती है, उनका पेट बिल्कुल फिट रहता है, उनकी मसल्स रहती है, अपने आप ही में एक्सरसाइज भी नहीं करते और कुछ ऐसा खाना भी नहीं खाते, लेकिन उनका जो टेस्टिकल हार्मोन है ना वो बहुत अच्छा होता है। नहीं जो भी वो खाते हैं उनके शरीर में लगता है। जो टेस्टिकल हार्मोन का काम होता है कि ये जो हमारा कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी नियंत्रित करता है, यानी कोलेस्ट्रॉल लेवल जैसे हमारा खून गाढ़ा हो जाता है, जैसे हमारे जो शरीर में है जो हमारा खून, अगर हमारा खून गाढ़ा हो जाता है तो उससे हमारी हार्ट प्रॉब्लम बढ़ जाती है। यानी जब खून गाढ़ा हो जाता है जो हमारे खून नसों में जम जाता है, उससे हमारा हार्ट अटैक आ जाता है, हार्ट अटैक आ जाता है। लेकिन जो टेस्टिकल हार्मोन होता है ये हमारे खून को पतला करता है। तो जो भी जिसका टेस्टिकल हार्मोन अच्छा होता है तो उसमें उसका कोलेस्ट्रॉल लेवल भी कम होगा, यानी उसका फैट भी कम होगा, उसकी मसल्स गेन जल्दी होगी। जो आपने देखा हो बहुत सारे एथलीट हैं जो कि रनिंग, बहुत सारे अपने लड़के देखे होंगे जो रनिंग करते हैं या एथलीट देखे होंगे जो रनिंग करते हैं, रनिंग करने के बाद ही, ओनली रनिंग करने के बाद ही उनकी जो मसल्स है बहुत अच्छी गेन हो जाती है, उनके बाइसेप्स गेन हो जाते हैं, उनकी फुर्ती हो जाती है, उनके शरीर में फुर्ती आपको अलग ही दिखती है, उनका मसल्स गेन, उनका पेट नहीं पड़ता, यानी अलग से ही उनकी एक जो बॉडी है फिट दिखती है। तो वो टेस्टिकल हार्मोन के कारण होता है। टेस्टिकल हार्मोन्स आप बहुत तरीके से बढ़ा सकते हैं, आप एक्सरसाइज कर सकते हैं, योगा कर सकते हैं, विटामिन डी की कमी को पूरा कर सकते हैं, आप धूप में टहल सकते हैं, तो उसमें आपकी टेस्टिकल हार्मोन बढ़ सकता है। दोस्तों टेस्टिकल हार्मोन से क्या क्या कमी आपके शरीर में देखने को मिल सकती है? आपको नींद कम आती है तो उसमें भी टेस्टिकल हार्मोन की एक बहुत उपयोगिता होती है। आपकी सेक्स रिलेटेड प्रॉब्लम है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो रहा है या फिर स्वप्न दोष हो रहा है या आप आपकी कामोच्छा में कमी हो रही है तो उसमें भी सेक्स उसमें भी टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स का बहुत बेनिफिट होता है। या आप एक्सरसाइज करते हैं, मसल्स गेन करते हैं, जिम जाते हैं, लेकिन आपकी मसल्स गेन नहीं हो रही है तो उसमें भी टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का बहुत फ़ायदा यानी बहुत उपयोगिता होती है। यानी अगर उसकी कमी है तो ये आपको ये सिस्टम देखने को मिल सकते हैं। आपको टेंशन होती है, बहुत सारा आपको टेंशन होती है, आपको सही से नींद नहीं आती, या फिर आपकी बॉडी नहीं बन रही, आपका वेट गेन नहीं हो रहा है, आपका फैट बढ़ रहा है, तो ये जो सिम्टम है टेस्टिकल हार्मोन के हैं, यानी कि आपके जो टेस्टिकल हार्मोन है वो बहुत कम है, इस कारण ये सिम्टम देखने को मिलते हैं। दोस्तों अगर आप टेस्टिकल हार्मोन किस तरह आपको आप बढ़ा सकते हैं, किस तरह आप इन चीज़ों को नियंत्रित कर सकते हैं, आप घरेलू उपाय से टेस्टिकल हार्मोन्स को बढ़ा सकते हैं। सबसे पहले आप अनार खा सकते हैं, अनार का जूस पीकर टेस्टिकल हार्मोन आपका बढ़ सकता है। अगर आप प्याज, कच्ची प्याज खाएंगे तो उसके हिसाब से भी टेस्टिकल हार्मोन को आप बढ़ा सकते हैं। दोस्तों अगर आप अश्वगंधा का सेवन करेंगे तो अश्वगंधा का सेवन करने के बाद भी आप टेस्टिकल हार्मोन को बढ़ा सकते हैं। अश्वगंधा आपको पतंजलि का या बैगना का कहीं से मिल जाएगा, उसको आप सुबह शाम दूध के साथ लेंगे तो आपका टेस्टिकल हार्मोन बढ़ जाएगा, आपका वेट गेन हो जाएगा, मसल्स गेन होगी और भी सेक्स की प्रॉब्लम में भी अश्वगंधा हमारा बहुत फायदेमंद है। उसके अलावा शतावर भी ले सकते हैं, शतावर चूर्ण भी ले सकते हैं, सफ़ेद मूसली भी ले सकते हैं, कोच के बीज भी ले सकते हैं। आप अश्वगंधा, शतावर, सफ़ेद मूसली, कोच के बीज का प्रोटीन मिलाकर उसको भी सेवन कर सकते हैं।
या फिर आप सत सतावर चूर्ण, सफ़ेद मूसली अलग अलग भी ले सकते हैं, जो कि मैंने इसके ऊपर बहुत सारी वीडियो बनाई, तो आप उसको भी देख सकते हैं। नीचे लिंक मिल जाएगा, नहीं तो आप मेरे चैनल पर जाकर भी उसको क्लिक करके देख सकते हैं। दोस्तों उसके अलावा आप अदरक का इस्तेमाल अगर आप करते हैं, चाय में अदरक का सेवन करते हैं, तो उससे भी आपका टेस्टिकल हार्मोन बढ़ सक बढ़ जाएगा। विटामिन डी का उपयोग करेंगे, या कोई भी इस तरह का प्रोटीन लोगे जिसमें विटामिन डी होती है, या इस तरह की सब्जियां खाओगे, या इस तरह का कोई भी फल खाओगे जिसमें विटामिन डी होती है, या फिर आप धूप में टहलोगे तो उससे भी आप टेस्टिकल हार्मोन को डेवलप कर सकते हैं, बढ़ सकते हैं। दोस्तों अगर आप वजन को नियंत्रित करते हैं, अगर आपका अपन आप बहुत सारे आपका जो फैट है बहुत बढ़ा हुआ है, लेकिन अगर आप फैट को नियंत्रित करते हैं तो उससे भी आप टेस्टिकल हार्मोन को बिल्कुल कम कर सकते हैं। एवोकाडो, अगर दोस्तों एवोकाडो एक फ्रूट होता है, अगर आप उसको लेंगे तो उससे आपके सीमन्स की मात्रा यानी कि जो सेक्स लेवल में उसकी मात्रा आपको बढ़ा सकते हैं। कद्दू के बीज का सेवन करते हैं उससे भी आप टेस्टिकल हार्मोन को डेवलप कर सकते हैं। शिलाजीत का सेवन कर सकते हैं, वो भी आपका टेस्टिकल हार्मोन बढ़ाएगा, आपकी मसल गेन होगा, आपका वेट गेन होगा। दोस्तों इसके अलावा आप नारियल, कच्चा नारियल खा सकते हैं, नारियल का जूस पी सकते हैं। संतुलित आहार, विट हरी हरी पत्तेदार सब्जियां, फल भी आप खा सकते हैं, उससे भी टेस्टिकल हार्मोन को बढ़ा सकते हैं। उसके अलावा हरी सब्जियाँ, चिया सीड्स आप खा सकते हैं, फ्लैक्स सीड आप खा सकते हैं, तो इन चीज़ों को से आप अपना जो टेस्टिकल हार्मोन को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों अगर आपका टेस्टिकल हार्मोन बढ़ा होगा तो आप जो भी कुछ खाएंगे आपके शरीर में लगेगा। जैसे आप केले का जूस पी रहे हैं, आप सोच रहे हैं, बोल रहे हैं मैं तीन महीने से केले का जूस पी रहा हूँ, मेरा वजन नहीं बढ़ रहा, कुछ भी डलो, आप एक्सरसाइज कर रहे हैं तो आपका वजन नहीं बढ़ रहा। तो अगर आपका टेस्टिकल हार्मोन अच्छा होगा तो जो भी आप खाना खाओगे, जो जो हमारा टेस्टिकल हार्मोन, जो भी हम खाना खाते हैं तो वो उस हमारा जो शरीर है उस खाने को एक एनर्जी में कन्वर्ट करता है, वो एनर्जी हमारे शरीर को देता है। जैसे मैंने सुबह केले का जूस पिया या मैंने कुछ भी हरी पत्तेदार सब्जी खाई, तो जो भी मैं खाता हूँ तो जो मेरा शरीर है, जो मैं खाना खाता हूँ उसको वो तोड़ के एनर्जी में कन्वर्ट करता है, वो एनर्जी हमारे शरीर को देता है, वही हमारा टेस्टिकल हार्मोन होता है। यानी कि जो भी खाना खाते हैं उसको एक एनर्जी एनर्जी में कन्वर्ट करता है। अगर हमारा टेस्टिकल हार्मोन कम होगा तो जो भी हम खाना खाएंगे वो खाना शरीर को नहीं लगेगा, वो खाली हमारा फैट बढ़ाएगा, हमारी तोंद बढ़ाएगा और कुछ नहीं बढ़ाएगा। तो टेस्टिकल हार्मोन को आप इस तरह भी कम कर सकते हैं। अगर आप अपना वेट को नियंत्रित कर रहे हैं तो तब भी आपका टेस्टिकल हार्मोन कम हो सकता है। आप योगा कर रहे हैं, दौड़ दौड़ रहे हैं तो टेस्टिकल हार्मोन को अपना कम कर सकते हैं। आप एक्सरसाइज कर रहे हैं तो उसका एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी है। आप डेली दस बीस से पच्चीस मिनट एक्सरसाइज के लिए के के लिए निकालें। आप पुशअप्स कर सकते हैं, आप थोड़ा टहल सकते हैं, या आप योगा कर सकते हैं, या फिर आप थोड़ी जॉगिंग कर सकते हैं, या पुशअप लगा सकते हैं। तो थोड़ी एक्सरसाइज अगर आप करते हैं तो इससे आपका वेट भी नियंत्रित होगा, आपका टेस्टिकल हार्मोन भी बढ़ेगा, आपका शरीर भी एक्टिव रहेगा और मसल्स गेन भी आपकी वो रहेगी। अगर टेस्टिकल हार्मोन की कमी रहेगी तो आपका शरीर बिल्कुल हल्का रहेगा, आप आपके शरीर में टेंशन रहेगी, आप बिल्कुल ऐसा रहेगा जैसे कि आप कुछ काम करें तो एकदम थक जाते हैं, तो वो टेस्टिकल हार्मोन की कमी है। या पर जिम जा रहे हैं, थोड़ी सी पंद्रह बीस मिनट में ही आप थक जाते हैं, तो टेस्टिकल हार्मोन की कमी है, जिसमें बहुत सारे लोगों को आपको देखा होगा बहुत जल्दी थक जाते हैं, बिल्कुल पतले हो रहे हैं, थक जाते हैं, कुछ भी काम कर नहीं पाते, तो वो सब टेस्टिकल हार्मोन की कमी के कारण होता है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी क्योंकि जो मैंने जानकारी दी है बहुत ही अच्छी जानकारी आपको दी हुई है, तो जो कि आपको बिल्कुल मदद करेगी। दोस्तों इस तरह की जानकारी चैनल को सब्सक्राइब करना, आगे भी बहुत अच्छी हेल्थ वीडियो आपके लिए लेके आने वाला हूँ। तो दोस्तों और भी आप हमारे चैनल पर वीडियो देख सकते हैं, मैंने बहुत सारी वीडियो इस तरह की बनाई हुई है। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक कर लेना। और दोस्तों टेस्टिकल हार्मोन की कमी से ही आपके जो बाल झड़ते हैं या आप स्किन स्किन पे मुहासे होते हैं या आप जो कि स्किन है वो अच्छी नहीं दिखती, बिल्कुल ब्लैक ब्लैक दिखती है, तो वो भी सब टेस्टिकल हार्मोन की कमी से होता है। यानी अगर टेस्टिकल हार्मोन की आपके शरीर में कमी होगी तो कहीं ना कहीं आपका पूरा शरीर उससे प्रभावित होगा, आपके बाल झड़ेंगे, आपकी स्किन अच्छी नहीं रहेगी, आप पतले हो जाएंगे, आपका वेट गेन नहीं होगा, आपका सेक्स लेवल कम होगा, आप मसल्स गेन करेंगे तो मसल गेन नहीं होगा, तो ये सब टेस्टिकल हार्मोन की वजह से होता है। तो मैंने आपको बहुत सारे उपाय बता दिए जिससे आप टेस्टिकल हार्मोन को डेवलप कर सकते हैं। दोस्तों अब भी चैनल सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक कर लेना, ऐसी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के लिए आगे भी लेके आने वाला हूँ।